प्रधानमंत्री नरेंद्र modi द्वारा दिए गए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के जो नारे दिए गए हैं उसकी याद दिलाई है neha singh rathore ने। जी हाँ, बिहार की बेटी और फोक सिंगर neha singh rathore ने उन्हें इस नारे की याद दिलाई। इस नारे को याद दिलाने के पीछे की वजह थी कंगना रनौत पर की गई supriya shrinate की टिप्पणी। हालांकि supriya shrinate कह रही है कि उनका जो एक्स हैंडल है उसे कुछ, कुछ लोग मिलकर हैंडल करते हैं और उन्हीं में से किसी एक ने उनकी आईडी से ये पोस्ट कर दिया। वो महिलाओं का अपमानजनक टिप्पणी कर ही नहीं सकती। हालांकि bjp बार-बार हमलावर होती हुई नजर आ रही है और इस बीच अब ट्रेंड हो रही है neha singh rathore. उनका कहना है कि जब कंगना रनौत पर टिप्पणी हुई तो यहाँ पर बात महिला आयोग तक पहुंच गई, supriya shrinate पर कड़े एक्शन की बात कहने जाने लगी। लेकिन जब neha singh rathore की तुलना mia khaleefa से हुई थी, जो कि पॉर्न स्टार है, तब, तब महिला आयोग कहाँ थी? bjp से भी सवाल करती हुई दिखी। हिमाचल प्रदेश की मंडी से bjp की उम्मीदवार बनाई गई अभिनेत्री कंगना रनौत पर congress प्रवक्ता supriya shrinate के एक्स अकाउंट से विवादित टिप्पणी की गई। इसके बाद से ही सियासत गरमाई हुई है। हालांकि बाद में उन्होंने सफाई दी, उन्होंने पोस्ट को डिलीट कर दिया। विवादित टिप्पणी पर राष्ट्रीय महिला आयोग ने भी सख्त रुख दिखाया। आयोग ने चुनाव आयोग को चिट्ठी लिखकर supriya shrinate के खिलाफ कार्यवाही की मांग की। कंगना पर की गई टिप्पणी चर्चा का विषय बनी हुई है। इस बीच लोक गायिका neha singh rathore भी सोशल मीडिया पर ट्रेंड करने लगी है। किस वजह से neha singh rathore की चर्चा हो रही है, आपको बताते हैं। दरअसल neha singh rathore ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट को शेयर करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र modi और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को टैग किया। नेहा राठौर ने पोस्ट को शेयर करते हुए लिखा, क्या सिर्फ कंगना रनौत ही देश की बेटी है? bjp के IT cell के कुछ लोग PornStar Miyan Khaleefa के साथ मेरी फोटो लगाकर मुझे ट्रेन करवा रहे हैं, मुझे प्रताड़ित कर रहे हैं, वो किसी को नहीं देखता। pm modi के तथाकथित परिवार से बचने की लड़ाई क्या मुझे अकेले लड़नी पड़ेगी? ऐसे बचाई जाएगी बेटी? मुझे आप अपने परिवार वालों से बचाइए, ये लोग मुझे अपमानित कर रहे हैं। एक अन्य पोस्ट में neha singh rathore ने लिखा, मेरी गलती सिर्फ इतनी है कि मैं सरकार से बिना डरे सवाल पूछती हूँ और सरकार को न डरने वाले लोग पसंद नहीं है। मैं अपने निडर होने की कीमत चुका रही हूँ। मेरे अपमान पर ये चुप्पी क्यों स्मृति ईरानी जी? ऐसे बचेगी बेटी? बोलिए pm modi, कुछ कहिए न जेपी नड्डा जी, बेटी के सम्मान की बात है अमित शाह जी, कब तक चुप रहेंगे आप लोग? तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्या है कंगना और supriya shrinate का विवाद। दरअसल congress प्रवक्ता supriya shrinate के एक्स अकाउंट से किए गए एक विवादित पोस्ट से होली के दिन देश की राजनीतिक पारा चढ़ गया था। कंगना को मंडी से bjp ने loksabha चुनाव के लिए उम्मीदवार बनाया है और अचानक उनकी एक पुरानी तस्वीर सोशल मीडिया में सुर्खियों में आ गई। supriya shrinate ने अकाउंट पर उसे शेयर किया। bjp के तमाम नेता supriya shrinate पर हमलावर हो गए और congress के बचाव में आ गए।
सुप्रिया के पोस्ट के बाद कंगना रनौत ने एक्स पर पोस्ट कर इसका जवाब दिया। कंगना ने कहा, एक कलाकार के रूप में अपने कैरियर के पिछले 20 वर्षों में मैंने हर तरह की महिलाओं की भूमिका निभाई है। क्वीन में एक भोली लड़की से लेकर धाकड़ में एक आकर्षक जासूस तक, मणिकर्णिका में एक देवी से लेकर चंद्रमुखी में एक राक्षसी तक, रजो में एक वैश्य से लेकर थलाइवी में एक क्रांतिकारी नेता तक। उन्होंने आगे लिखा, हमें अपनी बेटियों को पूर्वाग्रहों के बंधनों से मुक्त करना चाहिए। हमें उनके शरीर के अंगों के बारे में जिज्ञासा के ऊपर उठना चाहिए और सबसे बढ़कर हमें जीवन या परिस्थितियों को चुनौती देने वाली यौन कर्मियों को किसी प्रकार के दुर्व्यवहार या अपमान के रूप में इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। हर महिला अपनी गरिमा की हकदार है। कंगना रनौत के जवाब के बाद सुप्रिया श्रीनेत बैकफुट पर आ गई। उन्हें बड़ी गलती का एहसास हो चुका था। पहले तो सुप्रिया श्रीनेत ने अपनी पोस्ट को डिलीट किया, एक्स पर पोस्ट कर सफाई दी।
मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम अकाउंट का एक्सेस कई लोगों के पास है। उसमें से किसी एक व्यक्ति ने आज एक बेहद घृणित और आपत्तिजनक पोस्ट की। मुझे जैसे ही पता चला, मैंने सर्वप्रथम उस पोस्ट को डिलीट किया, क्योंकि जो कोई भी मुझे जानता है वो अच्छी तरह से जानता है कि मैं कभी भी किसी भी महिला के खिलाफ व्यक्तिगत भद्दी और भोंदी टिप्पणी कर ही नहीं सकती हूं। मैं इसकी घोर विरोधी हूं। फिर मैंने जानना चाहा कि आखिर ये कैसे हुआ। तब पता चला कि ट्विटर पर मेरा नाम का दुरुपयोग करके एक पैरोडी अकाउंट चलाया जा रहा है, सुप्रिया पैरोडी के नाम से। वहीं पर यह ऑब्जेक्शनेबल पोस्ट हुआ और वहीं से किसी ने कॉपी पेस्ट करके मेरे फेसबुक और इंस्टा पे डाला। मैं ये पूरी तरह से जानने में जुटी हूं कि जिन लोगों के पास एक्सेस था उनमें से किसने यह घृणित काम किया। साथ ही मैंने इस पैरोडी अकाउंट को भी ट्विटर को रिपोर्ट किया, क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ है। पहले भी मेरे नाम का दुरुपयोग करके जो हूबहू सुप्रिया श्रीनेत का अकाउंट लगता है, वहां से अनर्गल टिप्पणियां, भ्रमित बातें कही जाती हैं। मैंने सर्वप्रथम इसको ट्विटर को रिपोर्ट किया और इस अकाउंट को भी मैं बंद कराऊंगी जैसे मैंने बाकियों को बंद कराया है। लेकिन मैं यहां पे बिल्कुल बोलना चाहती हूं कि मैं किसी भी सूरत में सार्वजनिक जीवन में भद्दी भोंडी व्यक्तिगत टिप्पणियों के खिलाफ हूं। न मैंने ऐसा कभी किया है और न मैं कर सकती हूं। विचारधारा की लड़ाई पुरजोर तरीके से, पूरी ईमानदारी से और पूरी मजबूती से लड़ने में मेरा यकीन है महिलाओं के खिलाफ मैं आपत्तिजनक शब्दों का प्रयोग ही नहीं कर सकती हूं।
वहीं राष्ट्रीय महिला आयोग सुप्रिया श्रीनेत के अपमानजनक आचरण से स्तब्ध है। NCW के अध्यक्ष rekha sharma ने भी एक पोस्ट के जरिए कंगना के लिए लिखा कि आप एक योद्धा और चमकते सितारे हैं। जो लोग असुरक्षित होते हैं वे नीच आचरण करते हैं। चमकते रहो और शुभकामनाएं। सुप्रिया श्रीनेत की टिप्पणी पर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भी सोशल मीडिया पर लिखा, राजनीति में कंगना की शुरुआत ये नहीं दिखाता है कि आप कौन हैं, बल्कि ये दिखाता है कि उन्होंने क्या किया है और आगे भी करने में सक्षम है, क्योंकि वे समझ नहीं पाते कि संघर्षों का सामना कर मुकाम पाने वाली महिलाओं के साथ कैसे व्यवहार किया जाए। जीत की ओर मार्च करें, विजयी भव।
तो जैसा कि आपने देखा कि supriya shrinate जो कि बार-बार दावा कर रही है कि उन्होंने ये पोस्ट नहीं किया था, भले ही उनके एक्स हैंडल से ये पोस्ट डिलीट कर दिया गया है, लेकिन इसे लेकर राजनीति गर्माती हुई नजर आ रही है। और इसी बीच manoj tiwari भी supriya shrinate को आड़े हाथों लेते हुए भी नजर आए। क्या कुछ उन्होंने कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
आज हमने congress का एक बयान सुना भारत की बेटी के लिए, एक महिला के लिए और भारत के एक कलाकार के लिए, कंगना रनौत के लिए, जो मंडी से loksabha की प्रत्याशी बनी है। लेकिन congress का बयान, मैं हैरान हूं कि congress की महिलाओं के प्रति और भारत के कलाकारों के प्रति, बेटियों के प्रति ये ऐसी घिनौनी सोच है। जो संस्कार युक्त हैं, जो समझदार हैं, उनको अच्छी तरह पता है कि रियल लाइफ और रियल लाइफ में क्या अंतर है। रियल लाइफ में एक कलाकार को कई चरित्र निभाने पड़ते हैं, तो क्या वो जो चरित्र निभा रहा है उसका रियल लाइफ का वही चरित्र बनाओगे आप congress के लोग? ये आपके संस्कार हैं। ये जो फ्रस्ट्रेटेड congress है और उनके साथ जो आम आदमी पार्टी का शीर्ष नेतृत्व आया है, वो अपने क्या प्रवक्ता के खिलाफ कोई एक्शन लेगा और क्या भारत के कलाकारों के लिए यही सोच रहेगी राजनीतिक पार्टियों की जो congress ने दिखाया है? भारतीय जनता पार्टी भारत के कलाकारों का सम्मान करती है, भारत की महिलाओं का सम्मान करती है और अगर वो अपने कार्य के साथ-साथ राजनीति में, देश सेवा में समय देते हैं तो पलक पावड़े बिछाकर स्वागत करती है। ये नरेंद्र modi जी की नीति है। लेकिन congress की ये सोच, मुझे लगता है कि मेरे साथ-साथ देश के एक आम मानवी को भी हिलाकर रख दिया होगा। कंगना रनौत के लिए दिए गए congress के प्रवक्ता के बयान को हम कड़ी निंदा करते हैं और महिलाओं के प्रति ये सोच अगर congress की है तो देश की महिलाएं भी इसका जवाब देंगी, देश के लोग भी जवाब देंगे। अगर समय रहते ऐसे प्रवक्ता पे एक्शन नहीं हुआ तो भारत के लोग इसका जवाब देंगे।
तो जैसा कि आपने देखा कि तमाम दावे किए जा रहे हैं, त-, तमाम बयानबाजी यहाँ पर की जा रही है, लेकिन ट्रेंड हो रही है neha singh rathore. उनका जो सवाल है bjp से, उन सवालों का जवाब मिलना अभी बाकी है। यहाँ जो हम देख रहे हैं कंगना रनौत जैसे ही अब चुनावी मैदान में उतर गई है और उनके उतरते ही यहाँ पर सियासी खलबली भी देखने को मिल रही है और शिकंजा लगातार विपक्ष कसते हुए नजर आ रही है। पल पल के अपडेट के लिए बने रहिए digital khabrilal के साथ। खबरें आपकी नजर हमारी।